हेलो यार guys, welcome back to this channel. So guys kaise ho? I hope aap sabhi log badiya ही होंगे। गाइस आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने redmi 9A phone में notification panel को किस तरीके से चेंज करें। यहां पर गाइस आपको कुछ इस तरीके का जो notification panel है वो मिलता होगा, जो कि गाइस यहाँ पर काफ़ी बोरिंग लगता है और ये काफ़ी ओल्ड notification panel है। तो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको काफ़ी बढ़िया सेटिंग बताने वाला हूँ, जिससे गाइस आप इस notification panel को चेंज करके कुछ इस तरीके का कर सकते हो, जो कि गाइस देखने में भी काफ़ी बढ़िया लगेगा और इसे जब हम यूज़ करेंगे तो भी गाइस ये काफ़ी बढ़िया तरीके से वर्क करेगा। सो गाइस आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। सो वीडियो का एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब के बेल नोटिफिकेशन पे आल पे प्रेस कर दीजिएगा। सो गाइस आपको इसे ऑन करने के लिए सबसे पहले आपके फ़ोन की सेटिंग को ऑन करना होगा। सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। तो आपको यहाँ पर क्या करना है गाइस, थोड़ा नीचे आना है। यहाँ पर गाइस आपको काफ़ी सारे ऑप्शन होंगे, तो आपको यहाँ पर सिंपली से एक ऑप्शन होगा नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर का, तो आपको सिंपली से इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, थोड़ा नीचे आना है। यहाँ पर गाइस आपको एक ऑप्शन मिलेगा कंट्रोल सेंटर स्टाइल का, ये ऑप्शन है गाइस। आपको सिंपली क्या करना है, इस पर क्लिक कर देना है। आप जैसे इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर गाइस कुछ इस तरीके का ऑप्शन होंगे। तो आपको पहले पे यहाँ पर ओल्ड वर्जन लिखा होगा, जो कि गाइस आपके फ़ोन में पहले से होगा। इसके बाद यहाँ नीचे एक ऑप्शन होगा न्यू वर्जन का, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, सिंपली से ये जो न्यू वर्जन वाला ऑप्शन है न्यू वर्जन पे क्लिक कर देना है। जैसे न्यू वर्जन पे क्लिक करोगे यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपके फ़ोन का जो notification panel है चेंज होके आ जाएगा। अगर आपको फिर से इसे चेंज करके पहले जैसा करना है तो आप ओल्ड पे रख सकते हो, तो पहले जैसा हो जाएगा। और अगर आपको यहाँ पर न्यू वाला रखना है तो आप न्यू वाले पे क्लिक कर सकते हो। तो गाइस आज का वीडियो इतना ही। इसी तरीके से आप भी अपने फ़ोन में इसे चेंज कर सकते हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching.